नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त हाजिर हूं फिर से एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN vishesh में। दोस्तों, ये जो आप पौधा देख रहे हैं ये कासनी का पौधा है। कासनी का पौधा एक से तीन फीट तक ऊंचा होता है। इसकी शाखाएं कठोर और फैली हुई होती है। इसके पत्ते लंबे, पहलाकार और गहरे हरे रंग के होते हैं। ये पत्ते सात से पंद्रह सेंटीमीटर तक लंबे होते हैं। इस पर चमकीले नीले रंग के सुंदर पुष्प लगते हैं। कासनी स्वाद में थोड़ी तीखी और गर्म प्रकृति की होती है। ये कफ पित्त मिटाती है। कासनी हृदय के लिए बहुत फायदेमंद होती है। इसके अलावा ये यकृत विकारों में एक रामबाण की तरह काम करता है। इसके बीज श्वास में बहुत फायदेमंद होता है। ये कमर दर्द, पित्त वृद्धि और सिर दर्द में लाभकारी होता है। कामला रोग होने पर इसके बीज बहुत फायदेमंद होता है। कासनी के मूल अग्नि को बढ़ाने वाले होते हैं। ये भूख बहुत बढ़ाते हैं और मूत्रल होते हैं। ये पथरी में लाभकारी होते हैं और शरीर में खून की कमी को दूर करते हैं। इसका गुणधर्म मूत्रवर्धक होने से शरीर की गंदगी दूर हो जाती है। कासनी का पूरा पौधा शरीर में जमा हुए विष रूपी कचरे को दूर करता है। ये पित्तसारक, शोधक और यकृत को बलवान बनाता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे हमारी हर नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। कासनी के पत्तों को पीसकर इसका रस माथे पर लगाने से सिर दर्द तुरंत मिटता है। इसके अलावा कासनी के बीजों का चूर्ण एक से दो ग्राम की मात्रा में लें और इसका क्वाथ बनाकर दस से बीस मिली की मात्रा में पिए। इस प्रयोग से भी सिर का दर्द मिट जाता है। अगर मुंह में छाले पड़ गए हो या मुंह में किसी भी प्रकार की खराबी हो तो कासनी के बीजों का क्वाथ बनाकर गरारा करें। इससे मुंह के कई रोग दूर हो जाते हैं। दोस्तों, कासनी के ताजे पत्तों को पीसकर दो ग्राम की मात्रा में पानी के साथ पीने से खून की उल्टी में फायदा होता है। कासनी यकृत के लिए बहुत फायदेमंद औषधि है, या यूं कहे ये यकृत के लिए रामबाण की तरह काम करती है। इसके पुष्पों को शरबत बनाकर रोजाना पीने से यकृत बलवान बनता है और यकृत के कई विकारों का शमन भी होता है। दोस्तों, कासनी के ताजे पत्तों का रस पाँच से दस मिली की मात्रा में पिए। अगर ये ताजे न मिले तो इसके सूखे हुए पत्तों का क्वाथ बनाकर 15 से 20 मिली की मात्रा में पिए। ये प्रयोग लगातार 15 दिनों तक करने से कामला रोग में बहुत फायदा होता है। इस प्रयोग के दौरान मरीज को खाने में सिर्फ चावल और दूध का ही सेवन करना चाहिए। इस प्रयोग के दौरान घी और शक्कर का प्रयोग वर्जित है। कासनी के बीजों का फांट बनाकर 15 से 20 मिली की मात्रा में रोजाना सेवन करने से मूत्र कुछ मिटता है। इस फांट का कुछ दिनों तक लगातार सेवन करने से पेशाब की जलन मिटती है और छोटी पथरी टूटकर बाहर निकल जाती है। दोस्तों, जोड़ों का दर्द एक आम समस्या बन गई है। जोड़ों के दर्द होने पर कासनी के पत्तों को पीसकर लेप बनाकर जोड़ों के दर्द वाले स्थान पर लगाए। ये प्रयोग आपको लगातार सात दिनों तक करना है। इससे निश्चय ही जोड़ों का दर्द मिट जाता है। पैरों की जकड़न या किसी भी प्रकार की सूजन में कासनी के पत्तों को पीसकर लेप बनाकर उस स्थान पर लगाए। इससे सूजन उतर जाती है और जकड़न में आराम हो जाता है। कासनी के पत्तों को जौ के आटे के साथ पीसकर सीने पर तथा आसपास में लेप लगाए। इससे कई प्रकार के हृदय विकार मिटते हैं। कासनी त्वचा रोगों में भी फायदेमंद होती है। इसके ताजे पत्तों को लाल चंदन और गुलाब अर्क के साथ मिलाकर सिरके के साथ पीसकर लगाए। इससे शीत पित्त मिटता है। तो दोस्तों, ये थी कासनी के पौधे की आयुर्वेदिक फायदे की महत्वपूर्ण जानकारी।